नमस्कार, जय हिंद, जय भारत। मैं राहुल पारचा भारतीय आज फिर आप लोगों के बीच में आया हूँ एक बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक लेकर। टॉपिक आपने पढ़ ही लिया होगा, ताकतवर बनो। ताकतवर बनने के लिए क्यों कह रहा हूँ मैं? कैसे लोग ताकतवर बनते हैं, क्या होता है जो लोग ताकतवर बन जाते हैं? देखो, मोटा मोटी दो चीजें होती हैं। या तो ताकतवर लोग वहाँ मिलते हैं जो जगहें ताकतवर होती हैं। जगहें ताकतवर कैसी होती हैं? जैसे किसी बड़े पद पर आप पहुँच गए, सांसद, विधायक, प्रधानमंत्री, मंत्री, गृह मंत्री, कमिश्नर, एसीपी, डीसीपी, आईएएस, पीसीएस, ये जो पोस्टें हैं, क्योंकि इन पोस्टों को सलाम होता है, जो व्यक्ति वहाँ पहुँच जाता है वही ताकतवर हो जाता है, है ना? ये होता है। और दूसरे वो लोग होते हैं जो जहाँ पहुँचते हैं वो जगहें ताकतवर हो जाती हैं। जहाँ बैठ जाते हैं वो जगह इतिहास में दर्ज हो जाती है। अगर वो पत्थर पर भी बैठ जाते हैं वही उसका सिंहासन हो जाता है। तो दो तरह से आप लोग ताकतवर बन सकते हैं। एक, अच्छी पढ़ाई करिए तो आप आईएएस, आईपीएस इन सब पोस्टों को फिल कर सकते हैं, वहाँ पर जाकर अपने हिसाब से एडमिनिस्ट्रेशन को चला सकते हैं। या फिर नेता बनिए, सांसद विधायक बनिए, मंत्री बनिए, प्रधानमंत्री बनिए, मुख्यमंत्री बनिए और ताकतवर जगहों पर जाकर अपने हिसाब से सिस्टम को चलाइए, वहाँ पर आप ताकतवर हो जाएँगे। या फिर अपने अंदर ऐसी क्वालिटीज पैदा करो कि जहाँ आप चले जाओ, जिस भी फील्ड में आप हो उसी फील्ड में माहिर बन जाओ। माहिर बन जाओगे तो होगा क्या? बहुत सारे ऐसे लोग हैं इस देश में जिन्होंने अपनी ताकत का लोहा मनवाया। कैसे? मैं कुछ एग्जाम्पल देकर आपको बताता हूँ। आपने मिल्खा सिंह का नाम सुना होगा। पाकिस्तान में जाकर वो ऐसा दौड़े, ऐसा दौड़े, ऐसा दौड़े, उन्हें वहाँ पर एक खिताब मिला फ्लाइंग सिख का। उन्होंने अपनी ताकत का, वो उनकी ताकत थी, वो दौड़ते इतना तेज थे कि बहुत सारे लोगों को पीछे छोड़ देते थे, लोग उनके आसपास भी नहीं होते थे, ऐसा दौड़ते थे, वो उनकी ताकत थी। कुछ लोग बोलते ऐसा है, जब वो बोलते हैं, चाहे वो सामने वाले को गालियाँ दे रहे हों, लेकिन सामने वाला हंस के सुनता है कि ना वाह मजा आ गया। ऐसा ही एग्जाम्पल मैं आपको देता हूँ, अटल बिहारी वाजपेयी जी जब वो बोलते थे तो विपक्ष चुपचाप सुनता रहता था, विपक्ष भी तारीफ करता था। अटल बिहारी बोल रहे हैं तो सुनना पड़ेगा, वो बोलते ही इतना अच्छा है।
ऐसे, ऐसी ताकत। कुछ लोग होते हैं जो मसल पावर में अपने ध्यान देते हैं, बॉडी बिल्डिंग में ध्यान देते हैं। एक एग्जाम्पल मैं आपको दे देता हूँ बॉडी बिल्डिंग में भी, जे कटलर, कई बार वो उस व्यक्ति ने हार का मुँह देखा, कई बार सेकंड प्लेस थर्ड प्लेस लगी। बॉडी बिल्डर हैं, मिस्टर ओलंपिया रहे, मिस्टर ओलंपिया रहे हैं वो। इतनी मेहनत करी, इतनी जी तोड़ मेहनत करी, अपनी बॉडी को इतना बढ़ा दिया कि वो जो पाना चाहते थे मिस्टर ओलंपिया बन गए। ऐसे अनेकों एग्जाम्पल भरे पड़े हैं। एक और एग्जाम्पल मैं आपको दे सकता हूं, नीरज चोपड़ा, जो भाला फेंकते हैं, अभी गोल्ड मेडल जीत के आए हैं। इन्होंने भाला इतनी दूर फेंका कि गोल्ड मेडल लिया है। ऐसे और भी बहुत सारे एग्जाम्पल हैं। हिमा दास हैं, वो दौड़ती हैं। आपने गीता बबीता का नाम सुना होगा, वो अपनी फील्ड में माहिर हैं, सबसे ज्यादा ताकतवर लोग हैं ये लोग। ऐसे बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं जो फेंकने में बहुत माहिर हैं और ऐसे ऐसे फेंकते हैं, ऐसे ऐसे फेंकते हैं, लोग बहुत पावरफुल जगह पे भी पहुँच गए, फेंकने में ही माहिर हो गए, लेकिन वो उनकी कला है। ऐसे आपको ताकत हासिल करनी है, कामयाब होना है तो ताकत हासिल करो, ताकतवर बनो। ताकत कैसे हासिल करोगे? जिस भी फील्ड में आप हो, चाहे वो कोई भी फील्ड हो, कोई भी आप काम करते हो, इतना एक्सपर्ट बन जाओ उस काम में, अपने आप को इतना मांझ लो, रगड़ लो बुरी तरह से कि हर चीज हर एंगल से जब भी उस काम की उस, उस फील्ड की बात हो तो सबसे पहला नाम आपका आना चाहिए। इतने एक्सपर्ट हो जाओ। अगर आप एक ही चीज में एक्सपर्ट होते चले जाओगे, एक्सपर्टाइज हासिल कर लोगे, तो एक दिन ऐसा आएगा जब, जब भी उस फील्ड में किसी का नाम आएगा सबसे पहले नाम आपका आएगा। हर एक व्यक्ति में कोई ना कोई ताकत छुपी होती है, बस उस ताकत को पहचानने की जरूरत है। आप भी अपनी ताकत पहचानो, चाहे वो पढ़ाई की ताकत हो सकती है, बोलने की ताकत हो सकती है, सुनने की ताकत हो सकती है, देखने की ताकत हो सकती है। देखने की ताकत होती है, दूरदर्शी होते हैं लोग, भविष्य देख लेते हैं। आपने देखा होगा बहुत सारे लोग होते हैं जो भविष्य बता देते हैं, जिन्होंने एक बार बताया था कि हमारा आने वाला भविष्य ऐसा होगा, लोग फोन पे बात करेंगे लेकिन उसमें वायर नहीं होगी, विदाउट वायर चलेगा, तो आज चल रहा है। किसी ने सपना देखा था कि इंसान उड़ सकता है, तो उन्होंने अब ऐसे ऐसे गैजेट आ गए हैं, लोग उड़ भी जाते हैं।
जब ताकत की बात आती है, वो ताकत हासिल करनी है, अपनी ही फील्ड में माहिर हो जाना है। और ताकत आपको मजबूती देती है आगे बढ़ने के लिए। जब एक काम आप बहुत अच्छा कर लेते हो तो आपको समझ में आ जाता जब मैंने ये काम कर लिया तो वो जो असंभव लगने वाले काम है वो भी कर सकते हैं, बस तरीके बदलने होंगे, तरीके बदलने होंगे। और तरीका कुछ भी हो सकता है किसी भी काम को करने का, उस ताकत को हासिल करने का। कहने का मतलब सिर्फ ये है, कामयाबी ही मायने रखती है। आप लोग ताकतवर बनेंगे तो भी कामयाब ही होंगे। कामयाबी हमेशा मायने रखेगी और कामयाबी पाने के लिए ताकत का होना ज़रूरी है। आप मजबूत रहने चाहिए हो, दिमाग से, ज़ुबान से, आंखों से, शरीर से, हर चीज़ से मजबूत, चाहे वो धनबल हो, बाहुबल हो, हर चीज़ से मजबूत होने चाहिए। तो आप अपना डंका पूरी दुनिया में बजवा सकते हो। साथियों, मुझे लगता है जो मैं कहना चाहता हूँ वो बात मैं आप तक पहुँचाने में सफल रहा हूँ। आपको अगर मेरी वीडियोस अच्छी लगती हैं तो आप मेरी वीडियोस को लाइक कर सकते हैं, कमेंट कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, मेरी वीडियो शेयर भी कर सकते हैं। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।